अरावली विहार ठाना पुलिस ने इरिक्षा चालक से मुबाइल और 2800 रुपे लूटने के मामले में दो आरोपियों को गिफ्तार किया है ASI उम्प्रकाश ने बताया कि 30 अगस्त को यह चालक लोकेश मीना स्टेशन पर सवारी को छोड़ कर SMD की तरफ जा रहा था इसी दोरान रास्ते विचार बाइक सवार बदमाशों ने उसका मुबाइल और नगदी लूट लिए साथी मारपीट कर फरार हो गए पुलिस ने कारवाई करते हुए एक बालपचारी को उसी समय निरुद कर लिया था वहीं अब दो अन्या रूपियों असी क्वार्टर निवासी अंकुरवाल्मिकी और लालडिकी निवासी हर श्रीवास्तर को गिर्फतार किया गया है लोकेश मेना है लोकेश मेना सनव जगदीश परसाथ मेना ये एक एरिक्षय चालक है ये 23R2023 का मामला है ये स्टिशन से सवारी छोड़ करके और SMB सर्केश के तरफ जा रहा था तो रास्ते में एक मोटर साइकल पर चार लोग आए और जिन्होंने उसके साथ मारपीश करके 2600 रुपय और मुबाइल शें लिया तो उसी समय मोके पे एक जुष था बच्चा था नाबालिक को पकड़ा गया था और इनकी मोटर साइटल थी वो चप्र कर ले गए थी उनके अकॉर्डिंग जिच्चा तीन आदमी फराड चल रहे थी जिसमें से अब दू आदमी पकड़े गए हैं एक अब पकड़ने वाले हैं यह अंकूर पुत्तर संगीत कुमार यह बालमिक है असी क्वाटर कर रहने वाला है दूसरा हर स्रिवास्तव इसको राणू पंड कि अपरादिक रिकॉर्ड है अंकूर के तो पहले वी एक लूट के मामले में यह अंकूर के वतार हुआ है और करीब पांच यह च्छे मुखज में मार पीट लूट के इसके हैं सिरी हर सिरी वास्तव